इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Voliphage 0.3 Tablet एक दवा है जिसका इस्तेमाल टाइप दो डायबिटीज मेलिटस के इलाज के लिए किया जाता है। यह प्रत्येक भोजन के बाद आपके शरीर में उच्च रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है। इसका उपयोग तब किया जाता है जब प्रतिबंधित आहार के साथ अन्य समान दवाएं असामान्य रूप से उच्च रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में असमर्थ होती हैं। Voliphage 0.3 Tablet का सेवन भोजन के ठीक पहले या साथ ही करना चाहिए। खुराक और आपको कितनी बार इसकी आवश्यकता होगी यह आपके डॉक्टर द्वारा तय किया जाएगा ताकि आपको अपने रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने के लिए सही मात्रा मिल सके। अपने डॉक्टर की सलाह के बिना इसे अचानक से लेना बंद न करें। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके रक्त शर्करा का स्तर बढ़ सकता है और आपको गुर्दे की क्षति और अंधापन जैसी गंभीर जटिलताओं के जोखिम में डाल सकता है। यह दवा केवल एक उपचार कार्यक्रम का हिस्सा है जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार स्वस्थ आहार, नियमित व्यायाम और वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए। इस दवा को लेते समय नियमित रूप से अपने रक्त शर्करा के स्तर की निगरानी करें। Voliphage 0.3 Tablet के सबसे आम Side effects में त्वचा पर लाल चकत्ते, पेट फूलना यानी कि गैस, पेट दर्द और दस्त शामिल हैं। कृपया अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि ये आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं जाते हैं। यह दवा अपने आप में हाइपोग्लाइसीमिया यानी कि निम्न रक्त शर्करा के स्तर का कारण नहीं बनती है। हालांकि जब अन्य मधुमेह दवाओं यानी कि विशेष रूप से इंसुलिन या सल्फोनीलुरिया के साथ संयोजन में उपयोग किया जाता है तो यह हाइपोग्लाइसीमिया यानी कि निम्न रक्त शर्करा के स्तर को जन्म दे सकता है। हाइपोग्लाइसीमिया के ऐसे प्रकरणों का इलाज सादा ग्लूकोज लेकर करना होगा। यदि आप यह दवा ले रहे हैं तो टेबल शुगर या सामान्य चीनी निम्न रक्त शर्करा के स्तर को ठीक करने में मदद नहीं करेगी। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको किडनी या लीवर की कोई समस्या है। यदि आपको आंत में अल्सर या सूजन है यानी कि जैसे अल्सरेटिव कोलाइटिस या क्रोहन रोग, तो इस दवा को न लें। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। कृपया अपने चिकित्सक को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप सुरक्षित हैं, यह सुनिश्चित करने के लिए आप ले रहे हैं। इस दवा को लेते समय अत्यधिक शराब के सेवन से बचें क्योंकि इससे हाइपोग्लाइसीमिया यानी कि निम्न रक्त शर्करा का स्तर का खतरा बढ़ सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।